नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, मैं संदीप सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Sandeep agri science. किसान भाइयों, आज मैं धान के खेत पे आया हूं और मैं धान में आपको चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों के बारे में बताऊंगा। उसको मारने की दवा क्या है, किस मात्रा में दवाई पड़ेगी, मार्केट रेट क्या है उस दवाई का, इसी के बारे में सब जानकारी इसी वीडियो में दूंगा किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, चैनल पर नए हैं तो चैनल के लिए Subscribe करें और bell घंटी दबाना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो किसान भाइयों, जैसा कि मैंने बताया है कि धान के खेत में मैं चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों के बारे में बताऊंगा कि कौन सा खरपतवार अधिक धानों में उगने लगता है, उसकी दवाई क्या है। तो चलिए सीधे खेत पर ही चलते हैं। तो किसान भाइयों, धान के खेत पे आ गए हैं। बताना चाहूँगा किसान भाइयों कि धान के खेत में कई तरीके के खरपतवार उगने लगते हैं, उनको ख़त्म करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप उन्हें अगर समय रहते ख़त्म नहीं करते हैं तो इसका धान के खेत पे काफ़ी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। आप जो उर्वरक फर्टिलाइज़र जो भी डालते हैं उसका भी रिजल्ट बढ़िया तरीके से नहीं मिल पाता है, क्योंकि जो खरपतवार होते हैं वो उसको ऑब्ज़र्व कर लेते हैं। तो किसान भाइयों, खरपतवारों को ख़त्म करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब इसमें कई तरीके के खरपतवार होते हैं, जैसे चौड़ी पत्ती के, सकरी पत्ती के, कई तरीके के खरपतवार होते हैं। तो मैं आज आपको चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों को ख़त्म करने की दवाई के बारे में बता रहा हूँ। तो किसान भाइयों, चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार ख़ास रूप से धान के खेत में इस तरह के होते हैं। ये देखिए, ये देखिए किसान भाइयों, ये इस तरह के खरपतवार होते हैं धान के खेत में काफ़ी अधिक मात्रा में। ये ये किसान भाइयों आपको दिखते होंगे खरपतवार जो हैं, ये इस टाइप के खरपतवार होते हैं। ये इस तरह के खरपतवार होते हैं किसान भाइयों। आप जो खाद डालते हैं उसका लगभग 25% यही ऑब्ज़र्व कर लेते हैं, जिससे खाद भी पूरी बढ़िया तरीके से काम नहीं कर पाती है। तो किसान भाइयों, इनको ख़त्म करने के लिए मैं जो दवा के बारे में बता रहा हूँ, तो किसान भाइयों आप पीआई कंपनी की नॉमिनी गोल्ड ले सकते हैं, जिसका साल्ट होता है Bispyribac sodium. दूसरी आप अगर वो नहीं मिल रही है तो आप अडामा कंपनी की भी ले सकते हैं, नरकिस नाम से आती है किसान भाइयों, आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। बड़ी ज़बरदस्त दवा है। आपको डेढ़ सौ एम एल मात्रा लेनी है किसान भाइयों, डेढ़ सौ एम एल मात्रा लेकर आपको 10 लीटर पानी में घोल लेना है। किसान भाइयों, 10 लीटर पानी में घोलने के बाद आपको डेढ़ सौ से 200 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ स्प्रे कर देना है। आपके धान के खेत से इस तरीके की घासें, चौड़ी पत्ती वाली घासें ख़त्म हो जाएंगी किसान भाइयों। ये देखिए, और भी चौड़ी पत्ती की घासें होती हैं, ये इस तरह की, ये ये सभी घासें ख़त्म हो जाएंगी किसान भाइयों।
लगाने का तरीका किसान भाइयों ये है कि खेत में पानी नहीं होना चाहिए, मतलब खेत हल्का सूखा होना चाहिए, नमी भरपूर होनी चाहिए। स्प्रे करने के ठीक 24 से 48 घंटे बाद आपको खेत में पानी भर देना है, मतलब सिंचाई कर देनी, हल्की सिंचाई कर देनी है। आपके धान के खेत से घास की समस्या ख़त्म हो जाएगी, चौड़ी पत्ती वाली घास ख़त्म हो जाएगी। किसान भाइयों, बात करें नरकिस या नॉमिनी गोल्ड के रेट के बारे में, मार्केट रेट के बारे में, तो बताना चाहूँगा आपको नरकिस का डेढ़ सौ एम एल, सौ एम एल का पैक आता है। आपको डेढ़ सौ एम एल मात्रा लेनी, डेढ़ सौ एम एल का आपका खर्चा आएगा लगभग छः सौ रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से। वहीं आप अगर नरकिस लेते हैं डामा की तो वो आपको कुछ कम रुपए में मिल जाएगी। किसान भाइयों, ये रेट आपके मार्केट के अनुसार भिन्न भिन्न हो सकते हैं, मतलब कुछ कम भी हो सकते हैं, कुछ ज़्यादा भी हो सकते हैं। किसान भाइयों, नरकिस या नॉमिनी गोल्ड से संबंधित या धान की घास से संबंधित आपका कोई सवाल या सुझाव रह गया हो तो नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो किसान भाइयों चैनल के लिए Subscribe करें और बेल घंटी दबाना ना भूलें। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।